Welcome friends, आपका स्वागत है एक बार फिर से Wedding album designing series के अंदर। इससे पहले आप पांच वीडियोस देख चुके हैं जो कि इस प्रकार थे। सबसे पहला वीडियो हमारा था इंट्रोडक्शन का। आप किसी भी वीडियो को यहाँ से क्लिक करने के बाद न्यू टैब में देख सकते हैं। उसके बाद हमारा वीडियो था सीट एंड सीट या पेज Designing के बारे में। तीसरा वीडियो हमारा था डीएम पेज Designing का। उसके बाद चौथा वीडियो हमारा कवर पेज Designing का और पांचवा था हमारा सीट या page designing without using templates. Series का ये छठा वीडियो है। आज हम बात करेंगे कि किस तरह से हम एक डीएम तैयार करेंगे, वो भी बिना किसी template या बैकग्राउंड को यूज किए हुए और बिना cutting किए हुए या माइनर cutting किए हुए, बहुत ही कम cutting किए हुए। तो आइए देखते हैं हम किस तरह से बनाएंगे। ये देखिए कुछ फोल्डर्स दिए हुए हैं यहाँ पे जो स्टार्टिंग से हम लेकर चल रहे हैं। इसके अंदर एक क्लोजअप नाम का फोल्डर है, इसके अंदर मैंने आज कुछ फ़ोटो डाले हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोटोशॉप सबसे पहले ओपन करेंगे। कंट्रोल न्यू से न्यू लिया, उसके बाद में मैं यहाँ पे बारह इंटू छत्तीस की सीट लेता हूँ। रिजोल्यूशन इसका मैं टू हंड्रेड रखना चाहता हूँ। अगर आप मेरे इस वीडियो सीरीज़ के अंदर अगर ये पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो मैं आप से निवेदन करता हूँ कि आप स्टार्टिंग से वीडियो देखें, तब आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा, क्योंकि हम हम लोग हैं वो स्टार्टिंग से लेके चल रहे हैं। वीडियो नंबर एक दो तीन चार इस सीरीज़ का छठा वीडियो है, तो आप स्टार्टिंग से देखें तो देखेंगे तो आपको पूरी तरह से समझ में आएगा। तो मैंने ये न्यू सीट ली यहाँ पे और इसके अंदर न्यू गाइडलाइन दे देता हूँ मैं, जो कि सेंटर पॉइंट में यहाँ पे अठारह इंच वर्टिकल पे कट मारनी चाहिए। आ, उसके बाद में हम कुछ फ़ोटोज़ हैं इसके अंदर एक बात जो इम्पोर्टेंट है इस वीडियोज़ के अंदर, जिसके अंदर हम डीएम तैयार करेंगे बिना किसी template को यूज़ किए हुए, उसके अंदर सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि हमें फ़ोटो का बैकग्राउंड सेम सेम लेना होगा। ऐसी फ़ोटोज़ लेनी होगी जिनका बैकग्राउंड सेम सेम हो जब फ़ोटो को शूट किया था। वाइट वाइट भी हो सकता है, ब्लैक ब्लैक भी हो सकता है, या फिर ब्लैक के अंदर थोड़ी लाइटिंग भी ऐसे हो सकती है, ग्रीन लाइट, जो भी कलर हो सेम होना चाहिए, मैचिंग कलर सब में एक जैसा होना चाहिए, तभी हम विदाउट किसी template को या cutting किए हुए ऐसी सीट तैयार कर सकते हैं, अदरवाइज ये इम्पॉसिबल रहेगा। तो आइए हम देखते हैं किस तरह से हम ये तैयार करेंगे। इसके अंदर कुछ फ़ोटोज़ हैं, हम इनमें से कुछ फ़ोटो लेते हैं। जैसे कि मैं ये फ़ोटो ले रहा हूँ, और मैंने इसको इसके अंदर देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ब्लैक बैकग्राउंड है, लेकिन साथ में नाइट का सीन है तो लाइट मिक्स है बैकग्राउंड में। फोटो बहुत ज़्यादा डार्क है तो मैं थोड़ी सी इसको वाइट कर देता हूँ। इसका कर्व है कंट्रोल एन से इसका इंक्रीज़ कर रहा हूँ मैं। इसके बाद में हम कुछ और फ़ोटो लेंगे, जैसे कि ये फ़ोटो हमको अपने हिसाब से इनको मैच करवाना है। इसके बाद मैं एक और फ़ोटो ले रहा हूँ, चलिए ये फ़ोटो ले लेते हैं। ये फ़ोटो लिए, देखिए मुझे किस तरह से डिज़ाइन करना है। इस फ़ोटो को बैक साइड में चेंज कर रहा हूँ और इसके अंदर हम cutting नहीं करेंगे, लेकिन इरेजर को ज़्यादा यूज़ में लेंगे। जहाँ से जैसे इरेजर से मैं इस फ़ोटो की इस लाइन को यहाँ से इरेज कर रहा हूँ और यहाँ पे थोड़ी cutting करने की ज़रूरत पड़ेगी, या फिर हम मैजिक टूल से भी कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे थोड़ी सी cutting कर देता हूँ, माइनर cutting करनी हो सकती है, लेकिन ज़्यादा cutting की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर हमने फ़ोटो को सही बैकग्राउंड पे शूट किया है तो, या फिर यूँ कहें कि बैकग्राउंड सेम होना चाहिए। इतने की ज़रूरत नहीं है, इतना cutting cutting मैंने इसका किया। ये इधर देके और इधर देके और मैं इसको कट कर रहा हूँ। अभी इसको यहाँ से थोड़ा थोड़ा इरेज किया। अभी ये फ़ोटो आप देख सकते हो यहाँ पे। यहाँ पे हम इसी बैकग्राउंड से एक बैकग्राउंड तैयार करेंगे और मैं इस बैकग्राउंड को बैकग्राउंड में ले जा रहा हूँ और यहाँ पे हम इसको ब्लर कर देंगे ग्रिशियन ब्लर से। ये ब्लर हुआ, थोड़ा थोड़ा इरेजर से इरेज करेंगे।
इरेजर की एपासिटी ओपासिटी हम टाइम टू टाइम कम या ज़्यादा जितनी ज़रूरत होगी उतनी करेंगे। यहाँ से देखिए ये मैच नहीं कर रहा है क्योंकि यहाँ पे ब्लैक होना चाहिए था, लेकिन ये ब्लैक नहीं आ रहा है, तो मैं इसको ब्लैक कर देता हूँ। मैचिंग होना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये मैच हो गया। अभी मैं इसको ऐसे करता हूँ, ब्लैक एंड वाइट बना रहा हूँ फ़ोटो को, शिफ्ट कंट्रोल you से, और यहाँ पे आ, कुछ बैकग्राउंड, माइनर बैकग्राउंड जो हम बात कर रहे थे वैसा कुछ लेके आते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ नेम्स वगैरह वर्डिंग भी डाले हैं। ये आप Sanjay photo world dot com से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे आपको ये फ्री मिलेगा। और यहाँ पे मैं कुछ फ्लावर वगैरह भी लेके आ रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे एक फ्लावर लेके आ रहा हूँ, ये ये फ्लावर, और इस फ्लावर को यहाँ से थोड़ा थोड़ा मैं इरेज कर रहा हूँ। अब यहाँ पे मैं कुछ वर्ड लिख देता हूँ, हैप्पी Wedding. अगर आपको इसको मैचिंग कलर देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। ये इस तरह से आपका तैयार हो जाएगा डीएम। यहाँ पे आप कुछ दूसरे फ्लावर अगर देना चाह रहे हैं तो वो भी दे सकते हैं, जैसे कि मैं ये फ्लावर्स दे रहा हूँ। ये फ्लावर्स भी आपको Sanjay photo world dot com पे मिलेंगे, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं।
इस तरह से हम विदाउट cutting किए हुए और बहुत ही फास्ट वर्क करना हो तो एक जैसे Album के अंदर हमको चार से पाँच डीएम तैयार करने हैं, तो हम ऐसे कर सकते हैं कि हमको अगर फ़ोटो अवेलेबल है एक जैसे बैकग्राउंड की तो हम फास्ट डीएम तैयार कर सकते हैं, या फिर हम ऐसे भी कर सकते हैं कि दो डीएम इस तरह से तैयार करें और दो डीएम को हम cutting करके भी तैयार कर सकते हैं। ये इस तरह के बनाए हुए डीएम भी ज़्यादा पसंद किए जाते हैं और अच्छे लगते हैं, पर अगर आप cutting करके तैयार करेंगे तो वो भी अच्छे लगेंगे। अभी मैं इसी का एक दूसरा वाइट बैकग्राउंड पे एग्जांपल दिखा रहा हूँ आपको, जो कि मैंने पहले बनाया हुआ है एक Album के अंदर। ये देखिए, आपको इसकी पी एच डी दिखा रहा हूँ। ये वाइट बैकग्राउंड के ऊपर फ़ोटो थी, वाइट एक वॉल थी, उसके पीछे फ़ोटो लिए हुए थे, और जिसमें से ये फ़ोटो आप देख सकते हो, ये ये वॉल की फ़ोटो है। यहाँ पे जो दूल्हा और दुल्हन यहाँ पे खड़े हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो ये cutting नहीं की हुई है, ये शैडो है। और यहाँ तक ये वॉल थी, यहाँ तक यहाँ तक ये वॉल थी। और फिर मैंने यहाँ पे क्या किया कि यहाँ से वॉल को ड्रैग एंड ड्रॉप किया, कॉपी किया, उसके बाद में उसको फुल पेज पे कर दिया और कलर उसका मैच करवा दिया। वहाँ से कलर पिक किया मैंने और पूरा मैच किया कलर। फिर उसके बाद में मैंने कुछ और फ़ोटो ली, उसमें से एक फ़ोटो आपको cutting की हुई मिलेगी, ये फ़ोटो। ये फ़ोटो cutting करने के बाद यहाँ पे मैंने ये रखी है, इसके शैडो भी तैयार की है। लेकिन ये फ़ोटो आप दूसरी वाली जो फ़ोटो देख रहे हैं ये cutting की हुई नहीं है। ये देखिए, यहाँ पे आपको cutting की हुई नहीं मिल रही है फ़ोटो, मैंने इसको मैच करवाया है। वाइट इसका गजरा वगैरह वाइट है तो उसको मैच करवा दिया, और वहाँ पे वाइट कलर था हेयर के पास में, वो भी मैच किया। और आप इस तरह से देख सकते हैं कि इरेजर से मैच किया है। आप देख सकते हैं कि विदाउट cutting किए हुए और बहुत ही अच्छा डीएम हम बना सकते हैं।
नेक्स्ट आने वाले वीडियोज़ के अंदर हम बात करेंगे कि हम अपने Album को और अच्छे तरीके से कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं, कुछ और तरीक़ों के बारे में जिनकी सहायता से हम अपने Album को और अच्छे तरीके से डिज़ाइन करें।
आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, like कीजिए और कमेंट कीजिए। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहता है, मैं आपकी कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूँगा। आप मुझे कुछ भी इससे रिलेटेड comment box में पूछ सकते हैं। Thank you.